नमस्कार दोस्तों, इजराइल एक बहुत ही छोटा सा देश है, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो। पॉपुलेशन भी काफी कम है, लेकिन इसका जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। जी हां, मैं आपको बता दूं कि वहां पर न्यूमरस पॉलिटिकल पार्टीज आपको देखने को मिलेंगे इतने छोटे कंट्रीज के अंदर, और इसकी वजह से क्या होता है कि कोई भी जो पार्टी है वो यहां पर मेजॉरिटी हासिल नहीं कर पाती। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि इजराइल में अभी तक कोई भी ऐसा इलेक्शन नहीं हुआ है कि एक सिंगल पार्टी अपना मेजॉरिटी हासिल करके सरकार बनाई हो। यहां पर हमेशा कोएलिशन से, और कोएलिशन भी अगर आप देखोगे तो बहुत ही छोटी-छोटी पार्टीज, किसी के पास 3 सीट आती हैं, किसी के पास 4 सीट हैं, इन सबके साथ मिलकर यहां पर फाइनली सरकार बनाया जाता है। तो यहां पर क्या हुआ है कि पिछले 2 वर्ष के अंदर फोर्थ इलेक्शन अभी रिसेंटली कंडक्ट कराया गया था ट्यूसडे को, इसमें से भी ऐसा आप देखने को मिल रहा है कि किसी को भी क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिली है। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि जो Netanyahu हैं वो यहां पर एक तरह से जीतने के कगार पर हैं, आप कह सकते हैं उनकी जो कोएलिशन है उनको 59 सीट्स मिली है। ऑल्दो सरकार बनाने के लिए 61 सीट्स चाहिए, अभी भी 2-3 सीट्स वो पीछे हैं। और मैं आपको बता दूं कि वो 2-3 सीट जुटाने में भी बहुत ज्यादा मशक्कत लग सकती है। हो सकता है कि यहां पर हम अगला पांचवां इलेक्शंस भी देख सकते हैं। यहां पर आप देख पाओगे Netanyahu falls short of majority amid vote count. तो हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि ओवरऑल पर्सपेक्टिव से हो क्या रहा है, क्या कारण है जिसकी वजह से यहां पर फोर्थ इलेक्शन पिछले 2 वर्ष में कराए गए, इन सब के बारे में ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से हम बताने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि UPSC का exam आने वाला है, अगर आप अपनी 2021 के लिए, 22 के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारे UPSC कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर Static से लेकर करंट हर एक चीज आपको एक पर्टिकुलर जगह पर सभी कुछ अवेलेबल करा दिया जाता है। तो यहां पर एग्जैक्टली हुआ क्या है, तो ट्यूसडे को जैसा कि मैंने बताया यहां पर ऑलरेडी इलेक्शंस कंडक्ट हुए थे। तो यहां पर भी क्या है कि वोट काउंटिंग करते करते काफी समय लग जाता है। तो फाइनली यहां पर 90% के आसपास आप देख सकते हो वोट की काउंटिंग हो चुकी है और लगभग तय हो चुका है कि किसको कितने सीट्स मिलेंगे। और यहां पर आप देखो कि ये एक पार्टी है लिकुड पार्टी, ये वही राइट विंग पार्टी है जो कि बिलोंग करती है Netanyahu से। जी हां, यहां पर भी राइट लेफ्ट कई सारे आपको पार्टीज देखने को मिलेंगे। तो जो लिकुड पार्टी है जिसको सिर्फ 30 सीट मिले हैं, मैंने आपको क्या बताया अभी, जो Netanyahu का पूरा जो कोएलिशन है उसको यहां पर 59 सीट्स देखने को मिल रहा है। मतलब अलग-अलग यहां पर जो छोटे-छोटे नंबर्स हैं उन सभी के साथ कोएलिशन हो रखा है, तो वो टोटल मिलाकर 59 सीट्स हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन जो ऑपोजिशन है सेकंड बेस्ट है, आप देख सकते हो यहां पर उनको 17 सीट्स मिल रहा है। तो बेसिकली यहां पर कहने का मतलब यह है कि क्लियर मेजॉरिटी अभी भी फोर्थ इलेक्शन में भी देखने को नहीं मिली है, जिसकी वजह से यहां पर आगे फर्दर फिफ्थ इलेक्शन कंडक्ट हो सकता है। और ऊपर आप देख ही सकते हो कि वहां की जो संसद है, जैसे हमारे यहां पर दो दो आपको जो है हाउस देखने को मिलेंगे, लोअर हाउस अपर हाउस, वहां पर सिंगल हाउस है और वहां पर 120 सीट्स हैं, तो 61 सीट्स जीत के लिए चाहिए। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो वहां पर जो इलेक्शन है वो आपका प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेटिव्स के आधार पर मिलता है। मतलब कि सपोज 120 सीट्स है, किसी को अगर 10% वोट मिल गया पूरे इजराइल के अंदर तो उसको कितने सीट्स मिल जाएंगे, 12 सीट्स मिल जाएंगे। मतलब प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेटिव्स के हिसाब से भले ही आपके पास 5% वोट ही मिला हो, लेकिन फिर भी आपको यहां पर सीट्स मिल जाएंगे वहां की जो संसद है जिसको केनेसेट कहते हैं। मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में भी। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा कि किसी भी पार्टी को अगर केनेसेट के अंदर यहां पर सीट चाहिए तो एटलीस्ट 3.25% वोट होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि 3% वोट मिल गया तो 120 का तीन, तीन परसेंट जो सीट है वो आपको मिल जाएगा। एटलीस्ट मिनिमम 3.25% वोट मिलना चाहिए। तो जो अभी रिसेंटली इलेक्शन हुआ है उसके आधार पर मैंने आपको क्या बताया कि जो Netanyahu की पार्टी है, अगर सिंगली, सिंगल हम देखें तो उनको 30 सीट मिला है, लेकिन उनका जो कोएलिशन है उनको यहां पर 59 सीट्स मिले हैं। लेकिन एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहां पर, ये पिछले दो वर्ष में ये चौथा इलेक्शन क्यों हुआ, मैं आपको इसको थोड़ा डिटेल में बताता हूं। देखिए, पिछले साल नवंबर दिसंबर की ही बात है, जो पार्लियामेंट है उसको डिसॉल्व कर दिया गया था, क्योंकि यहां पर क्या हुआ कि Netanyahu के साथ जो कोएलिशन पार्टनर थे वो उन दोनों के बीच में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो गई। एग्जैक्टली कौन है, Netanyahu है और एक और है जिन जो पहले डिफेंस मिनिस्टर रह चुके हैं, डिफेंस मिनिस्टर थे, बने हुए थे, benny gantz. इनका काफी बार आप नाम सुनोगे। तो यहां पर क्या हुआ, दोनों के बीच में काफी ज्यादा मतभेद हो गया। benny gantz का मैं आपको बता दूं, अब फर्दर आप यहां पर देख सकते हो, ये केनेसेट कहते हैं उनके पार्लियामेंट को, और यहां पर आप देख पाओगे जो गवर्नमेंट अभी तक चल रही थी, ये पिछले वाला जो इलेक्शन हुआ था, पिछला इलेक्शन मैं बता दूं थर्ड ऑफ मार्च को हुआ था 2020, ठीक है, थर्ड मार्च 2020 को इलेक्शन हुआ था, उसका ये रिजल्ट आपको दिख रहा हो। तो यहां पर एक केयर टेकर गवर्नमेंट, एक मतलब एक गवर्नमेंट बनाई गई थी यहां पर, जिसमें लिकुड जो Netanyahu की पार्टी है उनको 36 सीट मिला था करीब, और जो ब्लू एंड व्हाइट आप देख रहे हो ना 14 सीट्स, ये है बेसिकली आपका benny gantz की पार्टी। तो दोनों के द्वारा मिलकर और बाकी भी जो छोटे छोटे यहां पर आपको कोलिशन पार्टनर दिख रहे होंगे, सभी के साथ मिलकर करीब 70 सीट ये बन गया था और उन्होंने अपना गवर्नमेंट फॉर्म कर दिया गया था। लेकिन मैंने आपको क्या बताया, benny gantz और Netanyahu के बीच में मतभेद हो गया बजट को लेकर। बजट को लेकर क्या हुआ, बेसिकली benny gantz चाहते थे कि 2020 और 2021 का बजट एक साथ पास किया जाए, लेकिन यहां पर जो Netanyahu हैं वो चाहते थे कि नहीं, हम मैं, मैं एक बार के लिए सिर्फ 2020 का ही बजट पास करूंगा और आगे चलकर 2021 का बजट पास करूंगा। अब इसमें भी थोड़ा सा पॉलिटिक्स है, आप समझो। मैंने आपको क्या बताया कि दोनों के द्वारा मिलकर यह सरकार बनाई गई थी। तो यहां पर दोनों के बीच में एक डिसाइड किया गया कि 18 महीना 18 महीना यहां पर Netanyahu सरकार चलाएंगे और फिर अगला जो 18 महीना होगा वो benny gantz जो है प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे। तो benny gantz को नवंबर 2021 से प्राइम मिनिस्टर बनना था, लेकिन Netanyahu तो क्या है पहले से बने हुए थे प्राइम मिनिस्टर, तो यहां पर शायद ऐसा माना जा रहा है कि वो प्राइम मिनिस्टर पद के पद से जो है वो हटना नहीं चाहते थे। अब उसका भी एक अलग कारण है, क्योंकि जो Netanyahu हैं उनके ऊपर करप्शन के चार्जेस चल रहे हैं। तो जब तक कोई पर्सन प्राइम मिनिस्टर बना हुआ है तो भले ही करप्शन के चार्जेस सिद्ध हो जाए, कुछ भी हो जाए, तो यहां पर उनको अरेस्ट नहीं किया जा सकता, मतलब एक तरह से इम्यूनिटी मिली, मिली होती है। लेकिन जैसे ही वो प्राइम मिनिस्टर पद से हट जाएंगे तो उनको वो इम्यूनिटी खत्म हो जाएगी। ये एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो सकता था Netanyahu को, इसीलिए ये सारी पॉलिटिक्स आपको कहीं ना कहीं देखने को मिल रही होगी। इनफैक्ट ये जो पूरा इलेक्शन है, ये चार इलेक्शन कब से शुरुआत हुआ ये भी थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में बता देता हूं। बेसिकली क्या हुआ था कि दो नौ से लगातार आप देखोगे तो Netanyahu जो है इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं, ठीक है। फिर आगे क्या होता है, 2019 आते आते उनके एक डिफेंस मिनिस्टर थे, उनका नाम आप देख सकते हो, उन उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया। तो फाइनली क्या हुआ कि उनकी बहुत ही थिन मेजॉरिटी बची थी 2019 आते आते, 2018 में ही पता चल गया था, मतलब उनकी मेजॉरिटी करीब 61 या 62 सीट्स की ही बची थी, मतलब ऐसा लग रहा था कि उनकी सरकार कभी भी जा सकती है। तो फाइनली उन्होंने क्या किया कि 9 अप्रैल 2019 को यहां पर इलेक्शन कंडक्ट कराया गया। अब यहीं से सारी चीजें स्टार्ट होती हैं। 9 अप्रैल 2019 से पहला इलेक्शन कंडक्ट कराया गया। Netanyahu ने खुद बोला कि हम चाहते हैं यहां पर फिर से इलेक्शन हो। बेसिकली Netanyahu ये चाहते थे कि अगर फिर से इलेक्शन होगा और वो जीत के आएंगे तो वो लोगों को बता सकते हैं कि देखो ये जो करप्शन के चार्जेस हैं वो पूरी तरह से गलत हैं, यहां पर मेरे ऊपर पॉलिटिक्स करने की कोशिश की जा रही है। तो यहां पर फाइनली क्या होता है कि उन्होंने वो डिसॉल्व कर देते हैं पार्लियामेंट को और 9 अप्रैल 2019 को इलेक्शन होता है। लेकिन उनका जो उम्मीद था कि उनको काफी बड़ी बहुमत मिलेगी, 70 सीट मिल जाएंगे एटलीस्ट वो सभी उनके कोलेशन को, लेकिन क्या हुआ कि यहां पर किसी को मेजॉरिटी नहीं मिली। उस समय किसी को मेजॉरिटी नहीं मिली, किसी, अब देखिए एक सिंगल पार्टी को तो मिल ही नहीं सकती है क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया अभी तक किसी को नहीं मिली है, लेकिन जो कोलेशन है जो बनाया गया था उसमें से किसी को भी मेजॉरिटी नहीं मिली। यहां पर काफी हफ्तों तक कोशिश की गई कि चीजें बनाई जाएं, यहां पर कोलेशन सरकार बनाई जाए, लेकिन नहीं हो पाया। फाइनली जाकर फिर दूसरा इलेक्शन होता है, ध्यान रखिएगा 9 अप्रैल के बाद फिर वापस से 17 सितंबर को दूसरा इलेक्शन होता है। वापस इसमें क्या हुआ कि फिर से किसी को मेजॉरिटी नहीं मिली और यहां पर फिर से लोग परेशान होने लगे। जो benny gantz हैं और जो Netanyahu हैं दोनों के बीच में सहमति नहीं बन पाई और फिर फाइनली जाकर पिछले साल मार्च 2020 में वापस से ये तीसरा इलेक्शन कंडक्ट कराया गया। तीसरा इलेक्शन हुआ और फिर जाकर मैंने आपको जो बताया ये वाला परिणाम आया था। तो इस अब जाकर क्योंकि अब ऐसा लगा कि बार बार कोई मेजॉरिटी मिल नहीं रहा है, तो benny gantz की जो ब्लू एंड व्हाइट पार्टी है और जो लिकुड पार्टी है ये आपका Netanyahu की, दोनों एक साथ आ गए और यहां पर जो है सरकार चलाया गया। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि पिछले साल नवंबर दिसंबर की बात है, यहां पर जो कोलेशन है वो एक तरह से ब्रेक हो गया क्योंकि दोनों के बीच में मतभेद हो गया था बजट को लेकर, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो फाइनली जाकर जब ये चीजें हो गई फिर डिसाइड किया गया कि अब फोर्थ इलेक्शन कंडक्ट कराएंगे और इसीलिए जो अभी ट्यूसडे को इलेक्शन हुआ है ये बोला जा रहा है कि पिछले दो साल में ये चौथा इलेक्शन कंडक्ट कराया गया है। आई होप कि अब आपको चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गई होंगी कि ये फोर्थ इलेक्शन कैसे कंडक्ट कराया गया, क्यों कराया गया। और यहां पर सबसे बड़ा जो चीज निकल कर आ रहा है जो एक्सपर्ट्स के द्वारा बताया गया है, Netanyahu के ऊपर जो लगातार करप्शन के चार्जेस लग रहे हैं, क्योंकि इसके ऊपर हियरिंग चल रही है, अगले महीने भी हियरिंग चलने वाली है। तो यहां पर अगर वापस से सरकार नहीं बन पाती है, मैंने आपको क्या बताया 59 सीट्स ऐसा लग रहा है कि Netanyahu को मिल रहा है और ऑलमोस्ट मिल चुका है 59, लेकिन वो दो तीन सीट जुटाने में भी प्रॉब्लम आ जाएगी। स्पेशली ऐसा बताया जा रहा है कि जो अरब वाली पार्टी है इजराइल के अंदर, उससे सपोर्ट चाहिए, उसके सपोर्ट के बिना नहीं हो पाएगा। अब देखना होगा कि क्या दोनों के बीच में, Netanyahu और उनके बीच में कोई सहमति बन पाती है। अगर होता है तब तो ठीक है, लेकिन नहीं होता है तो फिफ्थ जो है इलेक्शन यहां पर वापस से होंगे। कब होंगे? हो सकता है तीन चार महीने बाद वापस से इलेक्शन हो, लेकिन तब तक क्या है कि Netanyahu को ही यहां पर फायदा है, वो यहां पर प्राइम मिनिस्टर बने रह सकते हैं जब तक ये नेक्स्ट इलेक्शन ना हो जाए, जब तक कोई दूसरी प्राइम मिनिस्टर नहीं बन पाए। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, Netanyahu 1996 से 1999 के बीच में वो प्राइम मिनिस्टर बने थे और अब 2009 से लगातार वो प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं। तो अब देखने वाली बात होगी क्या एग्जैक्टली हो पाता है, सहमति बन पाती है कि नहीं। बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको जो इसराइल के अंदर इलेक्शन चल रहा है, क्या हो रहा है, अभी के लिए आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। आगे चलकर कुछ भी इसमें स्टेप आता है तो मैं आपको बता दूंगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग आपके लिए क्वेश्चन लाया हूं। इसराइल इसराइल का अगर आपने मैप ध्यान से देखा होगा तो यहां पर आपको बताना है कि कौन सा देश इसराइल के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता है, यह आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है कि इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.